एलो स्टूडेंट शिक्षा FM दे ओनलाइन प्लेटफॉम ते तो अड़ा स्वागत है जिस त्रिक्के नाल जिड़े भी स्टूडेंट एस चैनल दे नवे ने चैनल लो तुसी जरूर सब्सक्राइब कर लेना है लाइक करना है अते शेयर करना है मैं देविंदर कुमार यादव तुआनू लाइबरेरी रिस्टॉरर दी 56 वकैंसी वास्ते त्यारी करवा रहा चाहे अपने पंजाब दे वेच लाइबरेरी असिस्टेंट असिस्टेंट लाइबरेरियन और लाइबरेरियन अडवर्टाइज नंबर जड़ा चार सीगा 2003 अगस्त दे वेच जड़ी वकैंसी आई सी ओधा सलेबस आया एजटीज जड़ा 2021 दे वेच जड़ा लाइबरेरी यन्दा पेपर होया सी ओस्दे तरह है तो सब तो पहला तुसी चैनल में जुरूर सब्सक्राइब कर लेना है आते शेयर करना है और लाइब करना है इन्ना कम ततुसी मेरा कारी देन है बई सारे बच्चे आने एक युनिट आई जिदे वेच आ देखो नाइन्थ युनिट है जेड़ा सलेबस 2021 दे वेच छेसो कानमे लाइबरेरी यन्द चाहिए उस्तो बाद ती अत्तर बैकलोग चाहिए ते इस्तो बाद होन जेड़े भी पेपर हो रहे होना चाहिए ते मेंनू ए शोर्टी है भी आही सलेबस तो आड़ा लाइबरेरी रीस्टारर दे वेच रहे नाड़ा है मेरे हिसाब नाड जड़ी नंबर नोवी युनिट है गिया है कंप्यूटर बे सवा ले दे चाहे सीगे ठीक है जी दे वेच आना ने बोले आए information communication technology in library and computer basics of computer net internet use of productivity जिस तरही प्रोड़क्टिव जैसे खोहा, सोल, LibSys, Barcode and RDFI technology और e-publishing इन दे विच्चों मैं तो आनू एक अल समझाण दी कोशिस करूँगा कि library the software LibSys ठीक है तब basic to high आपा पढ़ांगे एसे वीडियो दे वेच मैं तो आनू ए समझाऊँगा LibSys ठीक है ए ए सौफट्वेर है ता अपा चल दे हाँ एदे केड़े केड़े software राणगे ठीक है एदा आज मैं तो आनू थियोरी दी क्लास जड़ी है लगवाऊँगा पंजाब दा कोई syllabus बहुत ज़्यादा syllabus नहीं है डी टी प्रलस बोड केंद्रिय विदाले है और नवोद्या स्कूल दे विच रिजन दी पोस्ट हों दी है ओस तो बहुत कट से ले बसा है समझागे जेस तरीक के नाड़ आपा गलबात कर लेने हां लिब S.Y.S. ए जड़ा software है एक commercial software दे वेट चांदा है ठीक है तूसे ओ भी अपा चर्चा बाद दा विश है ठीक है पर पहला मैं तो अनू डिटेल न आ सकता है पेपर दे वेच ठीक है कि लिब S.Y.S. जड़ा software है एक किस company ने start किता सी ओधा नाम की है InfoTech Consultant Private Limited New Delhi दी एक software based company है ठीक है जीदा कम की है with a mission to retain as market leader in field of library automation मतलब की है market वज़ों बरकार ए अपनी market नू बरकरार रखन दे mission नाड़ software company है library automation दी मतलब basic दा मतलब की है basic जी गल की है तो अनू एस तो question ए पुच्छा जा सकता है कि ए नू लिब S.Y.S. नू start की ने किता सी InfoTech Consultant है ठीक है वई ता ए गल तुसी याद रखनी जेड़ा भी बच्चा है पंजाब school librarian दी library restore दी त्यारी करना चंदा है ए साड़ा Google Play Store तो एप है जीनू तुसी डाउनलोड कर लेना है शिक्षा FM Academy दा ठीक है ओथे साड़ा course जेड़ा है चल रहे है जिनना बच्चेयां कोड आईफोन है organization code एप डाउनलोड करनते तो आनू मंगेगा ठीक है LCF DH जिनना कोड आईफोन है उनना वास्ते एथे तो आनू पंजाबी एदी त्यारी करानी जाओगी क्योंकि पंजाब दे पेपरां चे पंजाबी चे फेल ता सारे अंचे फेल ठीक है हाँ होनता रेशो सठ चाड़ी हो गया 40 टेकनिकल अते और सट टेकनिकल ते 40 नम्बरा दा जिडा जर्नल पेपर है जिदे मैथ रीजनिंग जी के जेडा की जरूरी है जिदा ए स्ट्रॉंग है ओ पटवारी भी पर सकता है ओ लाइब्रेरी भी पर सकता है ओ वीडियो दा 792 विकेंसी पंजाब चारी हो भी प पर सकते है ठीक है बई हांची दा कंपनी एंगेज़्ट इन प्रवाइडिंग सॉफ्ट्वेर स्लूशन सिंस इयर ए सॉफ्ट्वेर स्लूशन कदों प्रवाइड करवाई उन्नी सो चुरासी देविच लगबग लगबग सत एडिशन आए ठीक है इट्स कॉंटिन्यूस ग्रोथ हैज मेड लिब-SYS इज ए डिफेक्टो स्टेंडर्ड कल नू तो आनू क्वेस्चन आऊगा कि लिब-SYS दे विच केडा स्टेंडर्ड यूज किता गया है ता ओदे विच केडा डिफेक्टो स्टेंडर्ड विब बेंचमार्क इन समझा गी इनिगल समझा गी उननी सो चुरासी दे विच स्टार्ट होया सी उननी सो चुरासी दे विच ही बहुत कुछ जिवे की मिथाईल आइसो साइनाइड बोपाल गैंस तरास्दी होई सी ठीक है ना भंजी अगला सवाल सवाल तक की है अगला पॉइंट की है एक अल्ला तो अनू याद करनी है पेपर दे वेच नोट्स बढ़ाओ बार बार पड़ो अगर मैं जेड़ी भी चीज पढ़ाना जेड़े भी बच्चे है सड़े जेड़े बच्चे है ओनलाइन पेड बच्चे है उनना बच्चे अनू भी मैं कह देना तुसी सड़ा पेड बैच लओगे ओदेच मैं बार बार रही गल कहना भी जड़ी चीज रिपिटेशन कोई बंदा नहीं करदा अपने शक्तिमान तो है निवी एकरा ही पढ़ लिया उस तो बाद आपना याद रहूगा नहीं बार बार पढ़ो बार बार पढ़ोगे कटो कट पंजवार तुसी पढ़ नहीं पढ़ना है समझागी LibSys is a group of integrated multi-user library software तब तो अनुपुच्छा जाएगा कि LibSys केड़ा तरहां ता software है multi-user है, single user है, both user है इस तरीके दे question तो अनुपुच्छे जानगे ता multi-user है आ किते software जड़ा है रन करता है केड़े platform ते? Unix ते ठीक है न? novel land ते तो अनुपुच्छा जाएगा window anti ते और window XP ते तो अनुप कल नुप एक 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 जामपल दे देगा यह थे Linux लिख देगा तो अनुपुच्छेगा इन आ विच्छो केड़े ते LibSys software रन नहीं करदा यह थे मनलो कोई और software दें जिन दे है ना कोई और दें दे जिन दे तो तो अनुप एक एक एकल याद रख लो केस फॉर्मेट ते हैं जेड़ा है बिल्ड करता है एंड स्पोर्ट वेरियेबल हील्ड लेंथ एंड डिफरेंट टाइप ऑफ डॉकुमेंट समझागी तो केस तरिक्के दा फॉर्मेट है इस प्रॉफिट फॉर्मेट नू स्पोर्ट करता है ठीक है ना अगला ध्यान दे हो गई इट्स आलसो एवेलेबल और इन्वायरमेंट यूजिंग ओर आर एस और एकल ठीक है जी की बोल देनू इट इस आलसो अवेलेबल फॉर इन्वायरमेंट यूजिंग और एकल एक लेंग्वेज है फोर एस केवेल स्थरवर और माई एस का यूजिंग तो अनू एकल याद रखनी है एदी फुल फॉर्म तुसी दसनी है ठीक है ना जमें S दा मतलब है sequence उसे तरीके नार दसो भई S क्या हूँ L दी फुल फॉर्म जड़ी है की है ठीक है जी और back end to RDBMS ठीक है न full graphical user interference GUI आ देखो ऐ फुल फॉर्म आगी उस दन तो अनुकराई front end provide दा window client ता एक मैं एक अलकेंड दी कर रहा हां की ए और एकल ते भी valuable है समझागी और एकल ते ही valuable है ओदे ते ए जड़ा software है LibSys ठीक है थोड़ा deep पढ़ाऊंगा तो आनु मैं समझागी होड़ा आपा कर देने हां ए दे बारे ता सब तो पहला आपा गलबात कर लेने हां history ए दी history किये समझागी ता आपा चल दे हां 1984 दे बिच मैं तो अनु किया है ए software डवलप किता गया सी ओस company दा नाम तो अनु पता है Indotech consultant ठीक है एक गलता तो अड़ी होगी ठीक है 1984 दे बिच कल नो तो अनु question आएगा कि LibSys दा पहला वर्जन LibSys 3 वर्जन जी दा नाम है LibSys 3 ठीक है थर्ड वर्जन वाज रिलीज बाई फर्स्ट इंस्टॉलनेंट अट NIC and DOS यानि के National Institute of Center and Department of Education मेरी गल समझो मैं की समझानदी कोशिस कर रहा हां ओ तो अनु पुच्छेगा कि LibSys दा थर्ड वर्जन कदों आया 1906 देवेच जाया ठीक है ना LibSys 3 वर्जन ठीक है ना एदा ना है थर्ड ठीक है ना 1905 में देवेच LibSys नो एथे एथे इंस्टॉल किता सी Spanish Language चे भी इस्टॉल किता सी British Council चे भी इस्टॉल किता सी ठीक है जी एक अलना याद रखनी है 2000 देवेच Y2K Migration and Client Service LibSys 4 इस्टॉलीज आदे को एक दो तेन या किन आ गया LibSys 4 इस्टॉलीज करता लिज़ 2003 देवेच LMART RFID यानि के Radio Frequency Identification Detector System Deploy Bank of Broda at Mumbai India LYS Digital Digital Resource Management System Pre-LS Pranima Multisites इंस्टॉल किता ए सारी आ गलना तो अनू मैं दस्वन दी कोशिज दिसकर के कर रहे हैं कि ए ना गलना दा ध्यान रखना है अब जिम्हें आ देखो LibSys 7 A State of Global A Web Based Library Management Software Launch किता सी 2008 देवेच कल नू तो अनू पेपर देवेच अगर जिस तरिके ना पंजाब दे Colleges विच Librarian दी पोस्ट आ रहे है Emily बो देच मंगी गई है 58 वकेंसी आएगी ओस तरिके दे पेपर देवेच Question तो अनू पुछा जाएगा कि LibSYS 7 जिड़ा LibSYS दा वर्जन है वो कदो लोंच किता गया सी वो 2008 देवेच किता गया सी 2004 LibSYS 24 कदो अपन जिड़ा जिड़ा जिलीज किता गया सी ए तो अनू पुछा जाएगा ता आ देखो वो 2000 देवेच किता गया सी समझागी भई ता ए गल्ना दा तुसी यादे रखनी है ठीक है ना 2010 देवेच कंपनी लिम्टेड बन गी सी ठीक है ना ता ए गल्ना दा तुसी ध्यान रखना है अगला पॉइंट अगला देखो भई LibSYS Library Management System 5 में डिवल है तो अनू कलनू पुछा जाएगा हलांकि मैं ए गल्ना पूरी डिसकस नहीं करूँगा Acquisition दा मतलब की होएगा Cataloging दा मतलब की होएगा जदो मैं MCQ करूँगा तो इस सारी अगल्ना तो अनू दर्शाओंगा बट तो अनू कलनू मैं ए गल्ना पुछ हूँगा कि LibSYS दे किन्नी मेडियूल है प्रदेविच आ क्वश्चन आएगा जवे मैं तो अनू कहूँगा कि डुल्बिन को और देविच किन्ने एलिमेंट है Metadata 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 विच किन्ने एलिमेंट है तो उसी दसना है 15 है ठीक है न तो अनू कलनू पुछा जाएगा कि LibSYS Library Management Software किन्ने मेडियूल है चार है पंज है छे है Acquisition System Cataloging System Circulative System Serial System और OPAC पंज मेडियो ले हमजागी भई ताइस तरिक्के दे आपा इनू जड़ा है पूरी तरिक्के नाड़ छान देना है पेपते विच हाँ जी अगला सवाल अगले विच आपा गल बात कर लेने हाँ ठीके ना LibSYS केड़े केड़े वर्जन आए LS Erase Is is a fully Mac 21 Unicode और इना formats समझागी LS Erase Erase ठीके जी अगला देखो सेकिंड जड़ा वर्जन है ओ है LS Academia एक complete enterprise resource planning एक software है ठीके जी बिजनस management software solution है अब तु अनू पेपर देवेच question पुछा जाएगा कि सानू जी full form 200 ERPD देखो एए उनना बच्चेयां वास्ते है थोड़ा deep है मैं एए 78 मिंट चे भी तू अनू करा सकदा सी समझागी मैं इसे करके नू लंबा लेके जा रहा हां ताकि तू अनू जड़ी भी चीज पढ़ो उनू बहतरीन तरीक के नाड़ तूसी पढ़नी है समझागी अब देखो तो अनू कल नू पेपर देवेच पॉस्चन मनलो मैं एग्जामीन रहा साथ नंबर चे मैं चार रख्या है भी किसे बच्चे दे ब्याणी नंबर तो उत्ते नंबर ना आवे क्यों ना आवे क्योंकि पेपर टप पादे हो समझागी तो मैं फुल्फर्म जुरूद ठोकूंगा तो अनू ठीक है न ERPD ERPD फुल्फर्म की है Enterprise Resource Planning अब तो अनू कल नू पेपर देवेच कॉस्चन आजेगा तो अनू पता लगजेगा कि यह LS Library Software Academia ठीक है जी ओ Management है एक College और Academic और Institute Campus और स्कूल दे वेच जेड़ा है एदा यूज जेड़ा है हलोंदा है ठीक है जी फर्ड वर्जन आया LibSYS 4 LibSYS 4 is a one of the very popular version of LibSYS which is provided on various platform as per and need to the client जेड़ा भी client है बंदा है ओदी नीड नू लेके ए जेड़ा है बहुत वदिया software है LibSYS 4 जेड़ा फोर्थ वर्जन है जेड़ा सोरी थ्री वर्जन है ओदा नाम है LibSYS 4 तो आनू पुछा जाएगा कि LibSYS 4 कदों आया तुसे जवाब दे जोगे अनू पुछा जाएगा इना विच्चो केड़ा software पॉपुलर है LibSYS 4 LibSYS Academia या कोई और नाम दे देगा तो तुसी की को लोगे 4 बट 7 options चे नहीं आना चाहिएगा ठीक है ना आगे देखो ए साड़ा WhatsApp नंबर है ठीक है ना अगला देखो अब तो आनू पेपर देवेच कोशन पुछा जाएगा कि LibSYS 4 अगला देखो अब तो आनू पेपर देवेच कोशन पुछा जाएगा कि LibSYS 7 एक किस तरिक्केदा सोफ्ट्वेर है एक वेब बेस्ट सोफ्ट्वेर है इंडिपेंडेंट है प्रोवाइड वेरी अडवांस OPC फोर यूजिंग विद वेब 2.0 इंटरफेंट ठीक है LibSYS 7 प्रोवाइड दा Competency with ZWT Based or GUI With Multitasking Features एदे वेच की है Graphical User Interference दे नाड़र के Multitasking Features है एस सोफ्ट्वेर दे वेच मैं MCQ कराओंगा यह भी दसुआँगा LibSYS 4 और LibSYS 7 दे वेच की difference ने MCQ दे साथ नाड़र चर्चा दे विशे होंड है नहीं ठीक है क्योंकि अजे तक तो अनू पता नहीं RDBS की चीज है इना दे सारें दे उते वीडियो जड़ी है समझागी भई अगला जेडा सो वर्जन सीगा हो दा सीगा LS Digital Is a Absolute Digital Resource Management System DRMS अब तो अनू फुल फॉर्म पेपर दे विच पक्ता पुछी जाएगी ठीक है ना मैं वर्जन ही करवा रहा है ठीक है जी ता एक अलना दा तुसी ध्यान रखना है ठीक है Having standard Compliance with OAI for a Meta Data Harvesting and Dulbin Core ठीक है जी Dulbin Core दे विच किन्या Core है ता एक तुसी याद रखना है 15 एक बहुत वार पेपर चे कोशन आया है ठीक है ना एक अल तुसी याद रखना है मोटा मोटा मैं की समझान दी कोशिस कर लें मोटा मोटा मैं Software जेड़ा है यह Automatic Library Software है Commercial है Digital Resource Management Software है Open Source WTV Google Web Toolkit है and RDF RFID Radio Frequency Identification Detector है एक Multi User अब यह बहुत याद रखनी है Library Management Software है जेड़ा अपनी एक Library दी नीड नूँ पूरा करता है समझागी Library and Information Professional and User Tree-based structure system compared to several subsystems dual software unmatched with depth operation and functional recently बहुत ही भैथरीन जेड़ा software है यह मन्या गया है कल नो तो अनु पेपर देवेच कोशन आ सकता है कि GWT the full form की है Google Web Toolkit Lib SYS किशन स्पोर्ट करता है 2.0 version ठीक है मैं तो अनु एस करके समझाईया है खतरनाक topic नहीं मनना इनू समझागी जान करके मैं इस तरीक के नल पड़ाया है तक कि तो अनु में उत्थे जाके धिरे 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 तो अनु में मोल्ड कर सकूँ अगले lecture दे विच मैं एदे mcq कराऊंगा इस तो पहला तुसी इनू पड़ लेना है ठीक है ना सारा ही एक तरह दा खजाना है जड़ा की मैं तो अनु दस रहा अपना ए टेलेग्राम चैनल है इनू जोइन करना है तुसी सारे बच्चे आने ठीक है भे अगर कोई तो अनू क्वेरी है ता ये इस नंबर ते पोच्छ सकते हो तुसी कोर्स दे रिगार्डिंग, PDF दे रिगार्डिंग, पंजाबी ए दे रिगार्डिंग सारे बच्चे आनो ठीक है ता मैं तो अनू ए लिब SYS करवाया है इन्फो टेक कंपणी ने 1984 दे विच डवलप होया 2000 दे विच लिब SYS 4 बणया लिब SYS 7 ठीक है ना ठीक है ना ता ये गल तुसी याद रखनी है पपुलर सब तो ज़्यादा पपुलर लिब SYS सीगा, वेब बेस्ट केड़ा है ये तुसी दसना है ठीक है ना ये बसे समरी है मिल दे आपा फिर अगली के क्लास दे विच इससे टोपिक दे MCQ नाल या किसे हो टोपिक नाल उदो तक ले बाई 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 जय है